हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। सो, आज है इलेवेंथ ऑफ मार्च, मंडे का दिन, एंड पता नहीं क्यों पर मुझे ना ये तूफान से पहले की शांति लग रही है, बिकॉज मार्च के 11 दिन खत्म हो चुके हैं एंड अभी भी ऐसी कोई बहुत ज्यादा बड़ी मेजर मूव नहीं आई है मार्केट में एंड काफी ज्यादा शांत लगी है मुझे मार्केट अभी तक। इसीलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में थोड़ी सी मार्केट में ज्यादा हलचल हो सकती है, बट जो भी होगा वो देखा जाएगा। सो, आज की सबसे पहले मैं आपको अपनी ट्रेड दिखा देता हूं। ये मेरी आज की ट्रेड है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूं। रिफ्रेश करके देखेंगे तो आज हमने टेन थाउजेंड एट नाइन्टी रुपीज का प्रॉफिट किया है। ये मैंने आज मिड कैप निफ्टी में ट्रेड किया था। सो, एक बार मैं आपको चार्ट में दिखा देता हूं। वेल, चार्ट में अगर आप देखेंगे ना कितना ज्यादा शांत था ये। Well, Nifty half percent negative चल रहा है, bank Nifty almost one percent negative चल रहा है, लेकिन मैंने आज निफ्टी मिड कैप में ट्रेड किया था जो अराउंड पॉइंट फोर परसेंट अभी नेगेटिव चल रहा है। लेकिन ओवरऑल ना इसने ऊपर नीचे की तो काफी ज्यादा मूव की, लेकिन वो छोटी सी रेंज में वो मूव कर रही थी, जिसकी वजह से एक दो बार मेरे यहाँ पे स्टॉप लॉसेस हिट हुए थे, लेकिन इवन देन मेरे एल्गो ने मुझे यहाँ पे बचा लिया एंड होपफुली हमने हफ्ते का पहला दिन यहाँ पे प्रॉफिटेबल क्लोज किया है। सो, अब देखेंगे कैसा जाता है। वेल, एक बार मैं आपको निफ्टी भी दिखा देता हूँ। तो निफ्टी अगर आप देखेंगे तो काफी ज्यादा अच्छा फॉल किया है एंड एकदम टॉप पे यहाँ पे ओपन हुआ था, वहां से कंटिन्यूसली फॉल किया है निफ्टी। एंड बैंक निफ्टी का भी कुछ ऐसा ही हाल है। बैंक निफ्टी थोड़ा सा ज्यादा बेरिश है आज, बिकॉज एक परसेंट के आसपास उसने आज नेगेटिव क्लोज किया है। वेल, निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई के काफी ज्यादा पास है एंड बैंक निफ्टी को भी थोड़ा सा टाइम है ऑल टाइम हाई टच करने में। वेल, अब ये देखा जाएगा कि क्या वापस से निफ्टी कोशिश करता है अपना ऑल टाइम हाई टच करने का एंड उसको क्रॉस करने का। अगर ऐसा नहीं होता है देन सभी यहाँ पे वेट कर रहे हैं मार्केट में अच्छा हेल्दी करेक्शन आने के लिए, बिकॉज काफी टाइम हो चुका है जो हमने देखा है कि मार्केट में एक हेल्दी करेक्शन अभी तक नहीं आई है एंड जिसकी वजह से इंडिया विक्स भी वापस अब 14 के नीचे आ चुकी है। वेल, हम ऑप्शन सेलर्स हैं एंड हमारे लिए इंडिया विक्स जितनी ज्यादा ऊपर जाएगी उतना ज्यादा बेटर है, बिकॉज हमें यहाँ पे अच्छे प्रीमियम्स मिलेंगे। एंड कुछ टाइम पहले 15 16 के आसपास आ गई थी इंडिया विक्स, लेकिन वापस से अभी वो 14 के आसपास आ चुकी है एंड अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाती है देन वापस से वो 12, ट्वेल्व एंड हाफ के आसपास आ जाएगी, जिसमें प्रीमियम्स बिल्कुल भी नहीं बचते हैं। वेल, यहाँ से तो मुझे होप है कि मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे करेक्ट करना चाहिए, जिसकी वजह से इंडिया विक्स थोड़ी सी ज्यादा इंक्रीज हो एंड हमें यहाँ पे बेटर प्रीमियम्स मिले। वेल, मार्केट अभी क्लोज नहीं हुई है, अभी सिर्फ थ्री फाइव हो रहे हैं, लेकिन वही है कि मैंने अपनी ट्रेड क्लोज कर दी है एंड इसलिए अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ। सो, मेरी ट्रेड ओवरऑल अभी तक तो स्मूथ गई है। वेल, मार्च की मैंने पहली वीडियो डाल दी है जहां पे मैंने first week of P and L already दिखा दिया है। मेरा पहला हफ्ता भी काफी स्मूथ गया था एंड दूसरे हफ्ते का पहला दिन भी ठीक ठाक स्मूथ जा रहा है। अभी यहाँ से होप है कि ये ऐसे ही कंटिन्यू रहता रहे पूरे मंथ के एंड तक एंड देखेंगे जो भी होगा, जो भी होगा वो मैं आपको एवरी डे यहाँ पे अपडेट करता ही रहूंगा। एंड उसके साथ साथ मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स का डाउट था कि जो भी मैं यहाँ पे स्ट्रैटेजीज अपलोड कर रहा हूँ वो वैसे प्रॉफिटेबल है, लेकिन जैसे ही वो मैं स्ट्रैटेजी पब्लिक कर देता हूँ देन उसमें एक दो महीने से यहाँ पे वो ड्रॉडाउन फेस में आ रही है।
वेल, हो सकता है कि शायद कुछ बड़े-बड़े प्लेयर्स हो जो बैठे हो एंड वो स्ट्रेटजीज पे एकदम निगाह रख रहे हो, बट वो ऐसा जनरली होता नहीं है, बिकॉज अगर आप कोई भी स्ट्रैटेजी को लॉन्ग रन के लिए फॉलो करते हैं with lot of consistency, then overall वो स्ट्रैटेजी हमेशा प्रॉफिटेबल ही रहती है एंड उसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती। सो, आने वाले टाइम में मैं बहुत ज्यादा अच्छी एक option buying and option selling की स्ट्रैटेजी भी लाने वाला हूं, जो अगर आपको कुछ भी नहीं मालूम option buying and option selling के बारे में, आप वो स्ट्रैटेजी देख सकते हैं एंड उसमें कंप्लीटली आप एल्गो कर सकते हैं, आपको कोई भी उसमें मेहनत करने की जरूरत नहीं है। एंड जो मेरी खुद की एल्गो स्ट्रैटेजी है उसके बारे में मैंने बता ही दिया है आपको कि मैं बहुत जल्द उसके बारे में अनाउंसमेंट करने वाला हूं, बाय मार्च एंड उसको मैं अनाउंस कर दूंगा एंड देखेंगे उसमें कैसा रिस्पॉन्स रहता है फिर। So that's it about this video. Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.